आज मैं Rasuk नाम की एक इंडोनेशियन हॉरर फिल्म को एक्सप्लेन करूंगा, बट यहाँ पर ट्विस्ट ये है कि आज की video MoviesRangerHindi channel के साथ कोलैबोरेशन में की गई है। उनके चैनल पर आपको Rasuk Part 2 देखने को मिलेगा। उनकी वीडियो और चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन, आई बटन और कमेंट में मिल जाएगा। अगर आपको काम पसंद आता है तो do subscribe and like इस channel as well. Rasuk film की IMDb rating है 5.1 स्टार्स आउट ऑफ 10 और इसे डायरेक्ट किया है उदय फॉक्स ने। फिल्म की स्टोरी एक इंडोनेशियन ऑथर रीसा सरस्वती जी की बुक Rasuk पर आधारित है and it's going to be awesome. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक अमेजिंग ऐप Bloom Camera के बारे में बताना चाहता हूं। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ऐप ओपन करते ही आपको ढेर सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन है ब्यूटी सेल्फीज का। आपको अपनी सेल्फी लेनी है और बस आप फिर फोटो में ढेर सारे फिल्टर्स, मेकअप और फेशियल फीचर्स शार्पन कर सकते हैं। इसमें आपको फनी स्टिकर्स का भी ऑप्शन मिलता है, जहां पर आप फेस पर डिफरेंट डिफरेंट तरह के इफेक्ट ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि ये vampire and zombies effect. Finally Bloom Camera app में हमको जिफ्स बनाने का भी ऑप्शन मिलता है। फोटो क्लिक करो और बस आपका फेस एग्जिस्टिंग जिफ्स में अपने आप सेट हो जाएगा, जिसको आप व्हाट्सएप, फेसबुक, Instagram पर शेयर करने के साथ साथ डाउनलोड भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें और एंजॉय करें। और हाल ही में मैंने एक कोरियन फिल्म Hotel Lake को एक्सप्लेन किया है। ऑसम फिल्म है, do watch, link is in the description. तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। फिल्म की कहानी लांगीर नाम की एक लड़की की वॉइस ओवर के साथ में शुरू होती है, जो कि एक वाइट ब्राइडल ड्रेस में है। वो अपनी खराब लाइफ के बारे में एक्सप्लेन करते हुए ये कहती है कि जब वो छोटी थी तब उसके डैड एक एक्सीडेंट में मारे गए। उसकी माँ को ये लगता है कि उसके लिए वही जिम्मेदार है, तो वो हमेशा उससे चिढ़ती है, उसको हेट करती है और तभी से वो भी उसको हेट करने लगी। लांगीर की माँ ने ओम यूडिन नाम के एक आदमी से दूसरी शादी कर ली और उससे उसको बकुला नाम का एक बेटा हुआ। ओम यूडिन एक अच्छा आदमी है, पर वो उसको पसंद नहीं करती और उसके डैड की जगह कोई भी नहीं ले सकता। वो बताती है कि उसके तीन और खास दोस्त हैं, लिंतांग, स्कार और फ्रांसिस्का, और उनकी लाइफ काफी ज्यादा परफेक्ट है। उनकी फैमिली उनसे बेहद प्यार करती है और वो हमेशा खुश रहते हैं और उनको देखकर मुझे हमेशा जलन होती है। वॉइस ओवर के बाद में वो अपने डैड का नाम जोर जोर से चिल्लाने लगती है। अब यहाँ पर मूवी का सीन पूरी तरह से बदल जाता है, जहाँ पर लांगीर अपने फ्रेंड्स के साथ में है, जहाँ पर लिंतांग अब सिंगापुर जाने के लिए रेडी है। वो वहां जाने से पहले एक बार अपने दोस्तों के साथ एक ट्रिप पर जाना चाहती थी। वो अपने अंकल के न्यू रिजॉर्ट villa Karma Rinjani के बारे में बताती है, जो कि 25 एकड़ के फॉरेस्ट के बीच में है। सभी लोग वहां पर जाने के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड थे, बट एज यूजुअल लांगीर अपनी इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स के चलते मना कर देती है। इनके ग्रुप का निक नेम था पुत्री सेजागत। लांगीर अब अपने फोर्थ फ्रेंड अभिमन्यु से मिलती है, जिसका आज ट्वेंटी सेकेंड बर्थडे था।
अभिमन्यु इन चारों का बेस्ट फ्रेंड था और वो हमेशा लांगीर को एक अच्छे दोस्त की तरह सपोर्ट करता था। वो हमेशा उससे ये कहता है कि उसकी लाइफ में उसे जो कुछ मिला है उसमें उसको खुश रहना सीखना चाहिए। उसकी तीनों दोस्तों को उसकी बहुत ही ज्यादा फिक्र है और उसको उनकी दोस्ती को नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। लांगीर की लाइफ में यही एक इंसान था जिसे वो लाइक करती थी, बट अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने से डरती। वो सबके प्रति अपनी फीलिंग्स को छुपाकर जी रही थी, जिससे वो लाइफ में खुश नहीं थी। वो अब अभिमन्यु की बात मानकर ट्रिप पर जाने के लिए रेडी हो जाती है और वो उसको वहां पर आने के लिए भी बोलती है, लेकिन अभिमन्यु का ये कहना था कि उसको कुछ काम है जिसके चलते वो वहां पर नहीं आ सकता। लांगीर अब अपने घर पर जाती है जहां पर उसके स्टेप डैड उसको एक कंपास गिफ्ट में देते हैं। उसके स्टेप डैड ने ये उसको ट्रिप के लिए दिया था, जिसे देखकर वो एज यूजुअल नाराज हो जाती है। वो थक गई थी तो वहां पर सो जाती है और सपने में उसे उसके रियल डैड दिखाई देते हैं। वो उसे देखकर रोने लगती है और उन्हें जोर से गले लगा लेती है और तभी हम देखते हैं कि उसके डैड ज़ॉम्बी की तरह एक इमोशनलेस स्टेट में थे और उसके पीछे से एक हाथ आकर उस पर हमला कर देता है। इसी के साथ में लांगीर डर कर उठ जाती है और उसे अपने स्टेप ब्रदर बकुला की रोने की आवाज सुनाई देती है। वो उसके रूम में जाकर उस पर चिल्लाकर उसे चुप कराने की कोशिश करती है और वो उसको ये भी बताती है कि वो उससे बहुत नफरत करती है। तभी लांगीर अपनी मॉम और स्टेप डैड की घर की बेचने की बात को चुपके से सुन लेती है और अपनी मॉम पर भड़क जाती है। वो ये कहती है कि आप ये घर नहीं बेच सकते, यहाँ पर वो पैदा हुई थी और ये उसके डैड का घर है, यहाँ पर उसकी मेमोरीज हैं। उसकी मॉम उसे प्रैग्मेटिक होने की एडवाइस देते हुए ये कहती है कि बकुला के आते ही नेसेसिटीज बढ़ गई हैं और इसमें सबका भला है। लांगीर अब गुस्से से घर से बाहर चली जाती है। अगले सीन में हम लिंतांग को उसके डैड के साथ में देखते हैं जो उसे कुछ मेडिसिन और इनहेलर देते हैं। बाद में चारों फ्रेंड्स रिजॉर्ट विला के लिए निकल जाते हैं। अब रिजॉर्ट के पास आते ही वहां पर ब्रिज टूटा हुआ था, जिसके चलते इनकी जीप वहीं पर रुक जाती है। तभी वहां पर उनको एक बोर्ड साइन दिखता है कि वो रिजॉर्ट वहां से मात्र 300 मीटर्स की दूरी पर है और अब ये सब पैदल ही जंगल में रास्ते की तरफ जाने लगते हैं। लेकिन तभी हम ये देखते हैं कि वो बोर्डिंग साइन जो था वो अपने आप ही हिलने लगता है। खैर जंगल में जाते ही ये लड़कियां सबसे पहला इंपॉर्टेंट काम करती हैं, इंस्टा के लिए सेल्फी लेना। जी हाँ, तभी हमें इनके पीछे व्हाइट ड्रेस में एक गर्ल दिखाई जाती है, बट तभी इनग्रिद के पैरों को ठोकर लगती है और उसकी वाटर बॉटल कहीं पर गुम हो जाती है। कुछ ही देर के बाद में इन्हें एक ब्लैक मैजिक ऑफरिंग की प्लेस मिलती है, जिसे देखकर इनको थोड़ा सा अजीब लगता है। खैर अब ये आगे बढ़ते हैं और घूम फिरकर उसी ऑफरिंग प्लेस पर वापस आ जाते हैं। स्ट्रेंजली इनग्रिद का बॉटल वहीं पर था। सभी लोगों को ये लगता है कि वहां पर उसको किसी ने रख दिया होगा और वो लोग आगे बढ़ जाते हैं। अब रात होती है पर ये अभी जंगल में ही थे। उन्हें अब रास्ते में एक कैबिन दिखाई देता है जो कि बंद था। जब लांगीर उसके अंदर टॉर्च को जलाकर देखती है तो उसे एक भूत दिखाई देता है, जिसे देखकर वो बुरी तरह से डर जाती है। वो वहां से डरकर भागने लगती है और बाकी उसकी दोस्त उसका पीछा करती हैं। अब वो व्हाइट ड्रेस वाली लेडी इन सभी को दिखती है। वो अपना नाम कुमाला सारी बताती है। वो ये कहती है कि वो यहीं पास में रहती है और वो चारों को विला तक ले जा सकती है।
विला पर केयरटेकर चेचेप इन सभी का वेलकम करता है और ये कहता है कि उनका फ्रेंड उन चारों का कब से इंतजार कर रहा है। अपेरेंटली यहाँ पर अभिमन्यु इन सबको सरप्राइज देना चाहता था तो वो बिना बताए यहाँ पर आ गया। बट सडनली इनग्रिड इन सबको ये बताती है कि अभिमन्यु और वो अब रिलेशनशिप में है और वो उसका बॉयफ्रेंड है। इसे सुनकर लांगीर को धक्का लगता है और वो गुस्से में अपने रूम के अंदर चली जाती है। रूम के अंदर जाकर वो इनग्रिड को कोसने लगती है। स्कार उसे शांत करने की कोशिश करती है पर लांगीर अपने गुस्से में उसे रूम के अंदर ही लॉक करके बाहर चली जाती है। अभिमन्यु उसको रोकने की भी कोशिश करता है पर वो नहीं रुकती। वो विला से बाहर जाकर जंगल की तरफ निकल जाती है, लेकिन वो रास्ता भटक जाती है। उसे अब फिर से वही गोस्ट दिखाई देता है जिसे देखकर वो भागने लगती है। वो नीचे खाई की तरफ गिर जाती है और उसके पैर में चोट लगती है। अचानक से ही उसको वहां पर एक कब्र दिखाई देती है। अपेरेंटली उस पर कुमाला सारी लिखा हुआ था, जो कि दो साल पहले मारी जा चुकी थी। इसका मतलब यहाँ पर साफ है कि कुमाला सारी एक भूत है और वही भूत बनकर लांगीर को उस कैबिन में दिखाई दी थी। यहाँ पर अब लांगीर के मुंह के अंदर कुछ कीड़े घुस जाते हैं, इम्प्लाइंग कि उसे कुमाला ने पजेस कर लिया है। दूसरी तरफ अभिमन्यु लांगीर को ढूंढता हुआ आता है, जिसे भी कुमाला हॉन्ट करती है। उसके बाइक का एक्सीडेंट करवाकर उसे बेहोश कर देती है। अब वो विला में बाकी लोगों पर अटैक करने लगती है। पहले वो इनग्रिड को पजेस करती है। वो उसके बालों को जैसे तैसे करके काट देती है। हम्म, गुड बाय इंस्टा पोस्ट। खैर नीचे हॉल में स्कार और लिंतांग बात कर रहे थे। स्कार ये कहती है कि लांगीर हम तीनों से ही नफरत करती है और जलती है। उसको ये लगता है कि उनकी फैमिलीज परफेक्ट हैं और उसकी फैमिली परफेक्ट नहीं है, पर उसको एक बात नहीं पता कि वो एक फॉस्टर चाइल्ड है। उसके रियल पेरेंट्स ने उसको डस्टबिन में फेंक दिया था और उसको एडॉप्ट करने वाले पेरेंट्स को बच्चे नहीं थे तो उन्होंने उसको रख लिया। ये सब बताकर वो रोने लगती है, पर तभी इन दोनों को इनग्रिड की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है, जहां पर वो चाकू से सुसाइड करने की कोशिश कर रही थी। ये दोनों उसको पकड़कर रोकने लगते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है। फॉरेस्ट के रास्ते से जाते कुछ विलेजर्स को अभिमन्यु बेहोश दिखाई देता है, जिसे वो अपने साथ ले जाते हैं। अब विला में लिंतांग एस्थमा अटैक से गिर जाती है और हैवी ब्रीदिंग करते हुए अपने इनहेलर को ढूंढने लगती है। तभी कुमाला का गोस्ट आकर उसे पजेस कर लेता है। अब लिंतांग एक चाकू से स्कार पर अटैक करती है, जिसे छुड़ाने के लिए इनग्रिड भी वहां पर आती है। इन तीनों के बीच हाथापाई होती है। यहाँ पर कुछ एक्सीलेंट गोस्ट एक्शन सीन्स हमको दिखते हैं। यहाँ पर स्कार और इनग्रिड के हाथ पर चोट लग जाती है, लेकिन तभी केयरटेकर आकर लिंतांग को रोकता है और उसके कान में हल्के से ये कहता है कि ये लड़की ठीक नहीं है, बल्कि कोई दूसरी है और अभी यहाँ से जाओ, जिससे कुमाला की स्पिरिट वहां से चली जाती है। चेचेप अब स्कार से ये कहता है कि लिंतांग को एक फ्री स्पिरिट ने पजेस कर लिया था, लेकिन उसने अब उसको भगा दिया है तो वो वापस नहीं आएगी।
जब स्कार लिंतांग के लिए मेडिसिन लेने जाती है तब उसको ये पता चलता है कि लिंतांग को ब्रेन ट्यूमर है। वो सिंगापुर ऑपरेशन के लिए जाने वाली थी। उसने भी ये बात सबसे छुपाई। अपनी बेस्ट फ्रेंड को खोने के गम में स्कार और इनग्रिड दोनों रोने लगती हैं। अब अभिमन्यु विलेज के उस्ताद जी के घर पर उठता है, जहां पर उस्ताद जी उसे तुरंत उस विला को खाली करने के लिए बोलते हैं। और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। वो अब कुमाला सारी की बैक स्टोरी बताता है। कुमाला सारी एक शेमन रूडी की बेटी थी। वो अपनी वाइफ रोसिता के साथ में फॉरेस्ट के एक कैबिन में रहता था। कुमाला का एक दिन एक वर्कर ने रेप कर दिया था और वो ग्रीफ के चलते उसी ब्रिज से कूदकर सुसाइड कर लेती है, जहां पर इन सभी को अपनी जीप को रोकना पड़ गया था। और बेटी के मौत के दुख में शेमन रूडी पहाड़ पर जाकर ब्लैक मैजिक सीखता है, जिसे रसूक सुकमा कहते हैं। यानी कि ये एक टाइप का रिचुअल है जहां पर आप मरी हुई स्पिरिट को बुला सकते हैं। रूडी ने अपनी बेटी की सोल को वापस बुलाया। उस सोल के लिए एक फिजिकल बॉडी को ढूंढने लगा ताकि वो हमेशा वहां पर रह सके। उसकी वाइफ रोसीता उस्ताद जी के पास भी आई थी ताकि वो उसको रोक सके, लेकिन उसके बाद से वो भी लापता है। एक महीने पहले उसकी बेटी अनीसा पर भी फर्स्ट पोजेशन का हमला हुआ, लेकिन थैंकफुली केयर टेकर चेचेप ने वहां पर टाइम पर आकर उसे पजेस होने से रोक लिया और उसके अगले ही दिन चेचेप की बॉडी रिवर के पास मिली और रूडी ने ही उसको मार दिया होगा। अब ये सब बात सुनकर अभिमन्यु को बहुत ज्यादा शौक लगता है। उसे पता चलता है कि रूडी ही अब विला में चेचप बनकर रह रहा है। वो अब उस्ताद जी के साथ विला की तरफ जाने लगता है। स्कार लांगीर को ढूंढते हुए फॉरेस्ट में चली जाती है। वो रूडी को लांगीर की बॉडी को उठाकर ले जाते हुए देखती है। रूडी अब लांगीर की बॉडी पर चाकू तान कर ये कहता है कि ये उसकी बेटी के लिए परफेक्ट बॉडी है, इसके अंदर गुस्सा है, बदला लेने की चाहत है। स्कार इस चीज से डर जाती है और चिल्लाती है। रूडी अब उसे देखकर उसका पीछा करता है और स्कार भागकर एक कैबिन के अंदर चली जाती है, जहां पर उसे एक लेडी चेन से बंधी हुई दिखाई देती है। वो लेडी ये कहती है कि वो कुमाला सारी की माँ रोसीता है और रूडी ने उसे बांध कर रखा हुआ है। तभी लांगीर अपनी पजेस्ड स्टेट में विला पर आती है। वो इनग्रिड और लिंतांग पर चाकू से हमला करने जाती है। यहाँ पर फिर से गोस्टली फाइट होती है और लिंतांग लांगीर को चिल्लाकर पोजेशन से बाहर लाने के लिए कहती है। ये कुछ एक्शन सीन्स हैं जो कि काफी अच्छे थे। कैबिन में रूडी एक लकड़ी से स्कार पर हमला करता है, जिसका जवाब देते हुए वो उसी लकड़ी से उसको मारती है। बाद में वो रोसीता को छुड़ाकर उसके साथ भागने लगती है। उधर विला में उस्ताद जी और अभिमन्यु भी आ जाते हैं। उस्ताद जी चैंटिंग करके लांगीर को रोकते हैं ताकि बाकी लोग टाउन में जा सकें। कुमाला ने अब लांगीर को पजेस कर लिया था और वो उन सभी से बदला लेने जाती है जिनसे लांगीर हेट करती थी। फर्स्ट वो टाउन में जाकर उसके घर को बाय करने आए आदमी को मार डालती है, विच वॉज वेरी सैड। बेचारा बस घर ही तो खरीदने आया था। इधर फॉरेस्ट में स्कार इंजर्ड रोसिता को लेकर आ रही थी कि तभी फिर से रूडी उस पर हमला करता है।
इस बार स्कार मौका नहीं छोड़ती और उस पर उसी के चाकू से लगातार हमला करके फाइनली उसको मार डालती है। लांगीर अब अपनी मॉम पर हमला करती है और उसका गला दबाने लगती है। जब उसका स्टेप डैड उसे छुड़ाने के लिए आता है तब वो उस पर भी हमला कर देती है और बाद में वो बकुला के रूम के अंदर चली जाती है। बट तभी वहां पर उस्ताद जी बाकी लोगों के साथ में आकर एग्रेसिवली चैंटिंग करते हैं, जिससे कुमाला का गोस्ट बहुत ही ज्यादा तड़पने लगता है। उसकी माँ रोसिता भी वहां पर आकर उसे लांगीर को छोड़ने के लिए कह देती है। वो उसको शांत करके लांगीर को पोजेशन से मुक्त करने के लिए कन्विंस करती है और अल्टीमेटली वो चली जाती है। पर यहाँ पर बात ये थी कि लांगीर को अभी भी होश नहीं आया था। उस्ताद जी ये कहते हैं कि कुमाला ने लांगीर की सोल को आजाद कर दिया है और ऐसा लगता है कि लांगीर अपनी बॉडी में वापस आना नहीं चाहती। और दोस्तों, हमने पहले सीन में जो लांगीर को व्हाइट ब्राइडल ड्रेस में देखा था वो उसकी सोल को रिप्रेजेंट करता है, उसकी वॉइस ओवर, उसकी थिंकिंग को। वो अपनी लाइफ में सबसे हेट करती थी। उसका फर्स्ट लव अभिमन्यु भी अब उससे दूर चला गया था, इसलिए वो उस पहाड़ पर चढ़कर सुसाइड करने की कोशिश कर रही थी, मीनिंग कि उसकी सोल बॉडी में वापस जाना नहीं चाहती थी। उसको अब सभी की वेकअप वेकअप कहने की चिल्लाने की आवाज सुनाई देने लगती है, लेकिन साथ में तभी उसके डैड की भी आवाज सुनाई देती है। उसके डैड उसे सुसाइड करने से रोककर जागने के लिए कहते हैं। अब हम लांगीर के मुंह से सारे के सारे कीड़े बाहर जाते हुए देख पाते हैं, इम्प्लाइंग कि उसकी सोल अब वापस उसकी बॉडी में आ गई है। इस हादसे के बाद से उसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स की अहमियत पता चलती है और वो सबसे सॉरी कहकर सबको अपना लेती है। अपने स्टेप डैड को वो फाइनली डैड बुलाती है और बकुला को गोद में लेकर उसे I love you बोलती है। अगले सीन में हम लिंतांग को सिंगापुर के लिए रवाना होते हुए देखते हैं, जिसे ये फ्रेंड्स खुशी से विदा करते हैं और बूम, इसी के साथ में ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी फिल्म रसूख की कहानी। रसूख का लूज मीनिंग है गेट इन या फिर पोजेशन। ये फिल्म 1983 में आई Hollywood horror film the Evil Dead जैसी है विद इंडोनेशियन कल्चर। कुछ कुछ सिमिलैरिटीज हैं पर स्टोरी बेहद बढ़िया है। यहाँ पर मुझे फिल्म का set design, direction and dialogue बढ़िया लगा, लेकिन यहाँ पर जो भूत थी वो मुझे उतनी डरावनी नहीं लगी। लेकिन हाँ, यहाँ पर जंप स्केयर्स हैं जो कि आपको थोड़ा डरा सकते हैं। फिल्म का जो मेन प्लॉट है वो नाराजगी पर है। यहाँ पर लांगीर सबसे नाराज थी, उसे अपनी फैमिली इम्परफेक्ट लगती थी, जबकि हर फैमिली में कुछ ना कुछ कमियां होती ही हैं। वो अपने पास्ट को छोड़ना ही नहीं चाहती थी और आगे बढ़ना नहीं चाहती थी। यही इमोशंस को वो अपने अंदर दबाकर जीने वाली एक गुस्से वाली लड़की थी और वो सब में कमी ढूंढती रहती, लेकिन एंड में उसको अपनी गलती का एहसास होता है और वो आगे बढ़ जाती है। यहाँ पर इसके ग्रुप के अंदर भी कमी थी, वो सभी अपनी फीलिंग्स को लेकर फ्रैंक नहीं थे, सबने कुछ ना कुछ छुपाया था और यही बात स्कार ने विला में भी कही थी।
बात करें रूडी की तो वो अपनी बेटी के मोह में पागल हो गया था। लाइक वो भी अपने पास्ट को बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहता था और इसी के चलते उसने ऐसा एक्सट्रीम स्टेप लिया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। और हाँ, आप MoviesRangerHindi चैनल पर जाकर इसका पार्ट टू जरूर देखें और मुझे बताना कि आपको वो भी कैसा लगा। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।